Hello friends, welcome to my channel Maths by Neetu ma'am. Today's topic is average, but उससे पहले मैं आपसे बोलूँगी कि आप मेरी चैनल को subscribe करिए और मेरी वीडियोस को लाइक करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। अब हम टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। First question is find out the average of 308, 125, 45, 120 and 102. पहले मैं आपको ये बता देती हूँ क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले कि average होता क्या है। average एक तरह से अप्रॉक्स होता है। जैसे सपोज एक रूम में फाइव सिक्स स्टूडेंट बैठे हुए हैं और बाहर किसी ने आपसे पूछा कि यहाँ पे किस एज ग्रुप के स्टूडेंट हैं या किस एज ग्रुप के बच्चे हैं, तो आप कैसे बताएंगे? जनरली आप क्या लेंगे, आपको मालूम है फिफ्टीन सिक्सटीन एज ग्रुप के बच्चे हैं, तो आप समथिंग प्लस तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपके माइंड में है कि कोई फिफ्टीन का है, कोई सिक्सटीन का है, कोई सेवनटीन का है, कोई फोर्टीन का है, तो आपने एक अप्रॉक्स लगाया कि फिफ्टीन एज ग्रुप के स्टूडेंट बैठेंगे, तो आप जवाब क्या दोगे, फिफ्टीन एज ग्रुप के। तो ये तो एक जनरल क्वेश्चन हो गया जो आपने राउंड फिगर में बोल दिया। बट क्या होता है कि अगर इसको हमें सॉल्व करना हो इस क्वेश्चन को, तो हम कैसे करते हैं कि अगर हमें एग्जैक्ट average चाहिए तो average का मतलब होता है कि जितने भी आपको नंबर्स दिए गए हैं, जैसे एज से रिलेटेड हो सकता है, आपका परसेंटेज से रिलेटेड हो सकता है, इसमें आप माने किसी भी चीज़ को आप ले सकते हैं कि average आपसे पूछा गया। समझ लीजिए रुपए हो सकता है, किसी एक स्टूडेंट के पास समझ लीजिए मंडे को वो ट्वेंटी रुपीज़ लेके आया, ट्यूसडे को थर्टी रुपीज़ लेके आया, वेनसडे को फोर्टी रुपीज़ लेके, तो एक average पूछा गया कि उसके पास कितने average हैं, अमाउंट कितना है। तो ये किसी भी तरह से हम यूज़ कर सकते हैं कि सेवन डेज़ में उसका average क्या रहा। एज का जैसे मैंने आपको बताया कि एग्जाम्पल दिया कि फाइव सिक्स स्टूडेंट एक रूम में बैठे हुए हैं और आपसे पूछा गया average क्या है, तो average में कुछ भी हो सकता है। average को हिंदी में बोलते हैं औसत। औसत क्या है, तो अब जैसे फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है तो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, find out the average of 300, ये आपको फाइव नंबर दिए हुए हैं। तो जब भी, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन है, average मीन्स है आप सब नंबर को प्लस करिए और जितने भी नंबर हैं, जैसे यहाँ पे फाइव नंबर हैं और फाइव से डिवाइड दे दीजिए, ये average निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला है। बट ये फॉर्मूला हर जगह फॉलो नहीं होता है क्योंकि कभी-कभी कुछ डिफरेंट टाइप के भी क्वेश्चंस होते हैं। तो average में ऐसा नहीं है कि केवल आपको इसी पैटर्न में क्वेश्चंस मिलेंगे कि सबको प्लस करो और फाइव से डिवाइड कर दीजिए, या सिक्स नंबर है तो सिक्स से डिवाइड कर दीजिए। ये तो एक जनरल क्वेश्चन था मैंने आपको बताया है, लेकिन उसमें किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो सारे मैं आपको बताऊंगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन तो बिल्कुल सिंपल था कि आपको क्या करना है, इन सबको प्लस करना है और फाइव है तो फाइव से डिवाइड कर देना है। तो आपका प्लस करने पे कितना हो जाएगा, एट, मैं लिख नहीं रही हूँ टाइम वेस्ट ना हो, सीधे डायरेक्ट प्लस कर रही हूँ। एट और फाइव कितने हो जाएंगे, थर्टीन, थर्टीन और फाइव। अच्छा, इसको एक चीज मैं आपसे और बोलना चाहूंगी कि कोई सा भी चैप्टर आप जब करते हैं तो कुछ चीजों को आप देखा करो और जल्दी कैलकुलेशन करने की आदत डालो। कैसे? जैसे मैंने यहाँ पे देखा फाइव फाइव दिख रहा है टेन, तो मुझे जीरो दिख गई। यहाँ पे एट और टू भी टेन दिख रहा है, तो इस अगर एट फाइव थर्टीन करती हूँ, थर्टीन के बाद मैं फाइव करती हूँ तो ये थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, क्योंकि थर्टीन किया फिर आपने फाइव प्लस किया एटीन हुआ, एटीन में टू प्लस किया ट्वेंटी। इससे अच्छा होता है कि अगर हम अपनी आंखों से केवल वही चीज देखें जिससे कैलकुलेशन इजी हो जाए, तो वो आपको पेपर में हेल्प देगा। जैसे मैंने देखा, मुझे दिखते ही लगा कि एट और टू टेन हो रहे हैं और फाइव फाइव टेन, तो ट्वेंटी हो गए। तो ट्वेंटी की मैंने जीरो लगाई और जीरो लगाने के बाद यहाँ पे टू टू फोर, फोर और फोर कितने हो गए, एट हो गया, एट और टू कितने हो गए, टेन। अगेन जीरो आ गई टेन की, फिर वन कैरी दी तो थ्री और one four, four one five, five और, आ, वन सिक्स और वन और ये कितने हो गए, सेवन हो गए। अगेन एक बार अगर आप चाहो तो चेक कर सकते हो, एट और टू टेन और फाइव फाइव टेन, ट्वेंटी, ट्वेंटी की जीरो आई, two two four, four four eight, eight और टू कितने हो गए, टेन, जीरो आ गई और वन कैरी दी इसको तो फोर फाइव सिक्स और सेवन आ गए। अब कितने नंबर है ये फाइव, इसको आप फाइव से डिवाइड दे दीजिए। फाइव से डिवाइड दिया तो कितना आ गया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और ये जीरो आ गया, आपका वन फोर्टी इसका आंसर आ गया। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और जीरो। तो ये वन फोर्टी जो आया है वो आपका क्या आया है, average आया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाते हैं। If the weight of A is sixty K G, weight of B is 45 kg and weight of C is 54 kg, then what is the average weight of three persons? आपको average बताना थ्री पर्सन्स का। तो सबसे पहले आपको सिंपल, ये फर्स्ट क्वेश्चन भी सिंपल था, सेकंड भी सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना, इन तीनों को प्लस करना है और थ्री से डिवाइड देना है। तो प्लस करेंगे तो हम कितना आ जाएगा, जीरो फाइव फाइव, फाइव और फोर कितना हो गया आपका नाइन, यहाँ पे आपने नाइन मेंशन किया और सिक्स और फोर कितने हुए टेन, टेन और फाइव कितने हो गए आपके फिफ्टीन। और कितने से डिवाइड देना है आपको थ्री से, क्योंकि ये थ्री मेंबर है। थ्री से आपने डिवाइड दिया तो आंसर कितना आ जाएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो फिफ्टी थ्री आपका average आ गया कि उनका जो वेट है वो कितना होगा, फिफ्टी थ्री के जी होगा। मैंने जब ये स्टार्ट किया था तभी आपसे बोल दिया था कि आपको average में कुछ भी आ सकता है, एज आ सकता है, वेट आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। तो आपको माइंड में केवल क्या रखना है कि हमें सबको प्लस करना है और जितने भी मेंबर है उससे डिवाइड करना है। ये तो सिंपल क्वेश्चन था। थर्ड क्वेश्चन देखिए, द average, ये मैंने average को शॉर्ट फॉर्म में ए लिखा हुआ है, जहां भी आपको ए दिखे तो आप मीन समझ लेना कि average है। A expenditure of Chand is four days is ninety rupees. वो कह रहे हैं चांद का जो एक्सपेंडिचर था, average था, वो फोर डेज का कितना था, नाइन्टी था। अब इस क्वेश्चन को आप देखिए, इसमें आपको average दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद वो बोल रहे हैं कि if his expenditure for the first three days are hundred, one twenty and eighty five respectively, then what is the expenditure of Chand for fourth day.
अब उन्होंने हमसे फोर्थ डे का एक्सपेंडिचर पूछा हुआ है। माने आप क्वेश्चन को समझिए, अभी तक क्या होता था, हमें तीन या चार नंबर दिए हुए थे और हमसे बोला average बताओ, तो हमारा जो फॉर्मूला था वो क्या था कि हम सबको प्लस करके लिखते थे और डिवाइड क्या कर देते थे, जितने भी लोग हैं उनसे डिवाइड कर देते थे। इस क्वेश्चन में उन्होंने हमें average दे दिया 90, यानी कि आंसर दिया हुआ है 90 average दिया हुआ है, और आपको एक्सपेंडिचर कितने कितने दिए हुए हैं थ्री डेज के, एक का दिया है इन्होंने 100, एक का दिया है 125 और एक का दिया है 85। फोर्थ का हमें नहीं मालूम, फोर्थ का हम क्या मान लेंगे, एक्स मान लेंगे, एक्स सपोज कर लेंगे। और ये फोर्थ डे का जब हम average निकालते हैं तो हमारा average का यही फॉर्मूला होता है कि चारों को प्लस करो और फोर से डिवाइड दे दो और वो हमारा आंसर आ जाएगा। बट इस केस में तो क्या है, हमारे पास एक्स है ही नहीं, तो एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है। हमने फोर का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया तो फोर नाइन का कितना हो गया, थ्री सिक्सटी। अब हम ये सारे इसमें से माइनस कर देंगे तो कितने हो जाएंगे प्लस करके, वन हंड्रेड और वन ट्वेंटी फाइव हो गए आपके टू ट्वेंटी फाइव। टू ट्वेंटी फाइव में आपने किया फाइव प्लस तो फाइव फाइव हो गए जीरो और टू और एट हो जाएंगे टेन और ये इलेवन, और फिर हो गया आपका थ्री हंड्रेड टेन हो गया। ठीक है, थ्री हंड्रेड टेन को माइनस कर दीजिए तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, फिफ्टी। तो इसका मतलब फोर्थ जो था वो हमारा क्या हो गया, चांद का जो एक्सपेंडिचर फोर्थ डे का था वो कितना था, फिफ्टी हो गया। ठीक है, फिफ्टी रुपीज आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप ये देखिए, मैं कहीं पे भी मार्जिन नहीं ले रही हूँ, बहुत कम लाइन में और बहुत जल्दी सॉल्व कर रही हूँ। पेपर में भी आपको ऐसा करना है, ज्यादा स्पेस नहीं लेना है, ये नहीं सजाना नहीं है, डेकोरेशन कुछ नहीं करना है, कोशिश करना है कि वहीं पे आप सॉल्व करिए और वहीं पे आंसर निकाल के रखिए, वो आपका एक एक सेकंड आपके लिए वैल्यूएबल है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए, fourth, what will be the average of number from one to fifty one. आपसे उन्होंने कहा है कि आपको वन से लेके फिफ्टी वन का average बताना। अब मैं इसमें ये जितने भी क्वेश्चन हैं इनके लिए एक ट्रिक बता रही हूँ आपको कि कभी भी आपसे average पूछा जाता है तो average ये माना जाता है अगर सिंपल नंबर, यदि जो भी जिसके बीच में भी आपसे average पूछ रहे हैं अगर उनके बीच में डिफरेंस इक्वल है, डिफरेंस इक्वल होता है तो उसमें ट्रिक आपकी फॉलो हो जाती है और आपका आंसर इजीली आ जाएगा। कैसे, जैसे यहाँ पे वन टू फिफ्टी, यहाँ बोला है वन से फिफ्टी वन, वन से फिफ्टी वन का मतलब है कि ये काउंटिंग है सिंपल आपकी, कहाँ तक जाना है आपको, फिफ्टी वन तक जाना है। जब सिंपल काउंटिंग हो या फिर इवन नंबर हो या ऑड नंबर हो या समझ लीजिए डिफरेंस इक्वल हुआ, ऐसे नहीं है इवन ऑड के अलावा भी आपके ये हो सकते हैं थ्री हो, फिर सिक्स हो, फिर नाइन हो, बट उनके डिफरेंस जो है वो इक्वल हो, तब हमारी ये ट्रिक फॉलो हो जाती है। अब इसमें हमने देखा average निकालना है तो average का मतलब होता है बीच का नंबर, average ऑलवेज मीन्स बीच का नंबर, मिडिल नंबर। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी मिडिल नंबर निकालेंगे। अब ये फिफ्टी वन है तो फिफ्टी वन का तो मिडिल होता नहीं है, तो फिफ्टी वन से पहले कौन सा नंबर आता है, फिफ्टी।
तो इवन 50 नंबर को जब हमने 2 से डिवाइड दिया तो कितना मिल गया? 25। तो हमें ये समझ में आ गया कि 25 इधर और 25 इधर और बीच में आपका क्या हो गया? 26, क्योंकि 25 नंबर है तो 25 के बाद क्या आएगा? 26 आएगा। तो 25 और 26 यानी कि 26 हो गए और यहाँ पे 25 नंबर और है तो 26 और 25 कितने हो गए आपके? 51 हो गए टोटल नंबर। आप सबसे पहले देखो आपको 51 नंबर चाहिए तो 51 का हाफ नहीं हो रहा तो हम 50 का हाफ करेंगे। 50 का हाफ कितना मिल गया हमें? 25 मिल गया। तो हमने 25 नंबर इधर छोड़े और 25 के बाद हम 26 नंबर पे पहुंचे और उसके बाद 25 नंबर इधर छोड़े। तो हमें ये मालूम पड़ गया कि average हमारा क्या होगा, इसका 26 होगा। ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। और इसकी जगह हम चाहते तो एक फॉर्मूला भी होता है, आप फॉर्मूले से भी कर सकते हो, बट आप कितने कितने फॉर्मूले याद करोगे। तो मैं तो आपसे यही बोलूंगी कि जिन क्वेश्चंस में ट्रिक लगती है आप उनमें ट्रिक फॉलो करिए। ट्रिक बहुत ईजी रहती है और ट्रिक हमारे माइंड में काफ़ी टाइम तक रहती है। फॉर्मूला हम कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा फॉर्मूला कहाँ लगाना है, तो आपको जो कंफर्टेबल हो मैं फॉर्मूला बता देती हूँ। इसका फॉर्मूला ये है कि जो भी अगर सिंपल काउंटिंग आती है तो आप 1 से 51 है, 51 में 1 प्लस करिए, अपॉन 2 डिवाइड कर दीजिए। मीन्स क्या हो गया आपका 51 प्लस 1 अपॉन 2, तो 52 अपॉन 2 कितना होता है? 26। ये आपका आंसर आ गया 26। बट ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। इसमें आपका सिंपल है कि आपको मालूम है कि average मीन्स बीच का पार्ट, अगर आप वो दिमाग में रखोगे तो आपको कोई फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है। तो बीच की संख्या क्या होगी? 25 नंबर आपके इधर छूट गए, 25 नंबर आपके उधर छूट गए और बीच में कौन सा नंबर आ गया? 26 नंबर आ गया, क्योंकि 51, 25, 25, 50 और बीच का एक आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए हम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे उन्होंने बोला हुआ है हमसे कि 2 4 6 8, इन्होंने हमसे बोला हुआ है कि find out the a average of 2 4 6 8 10 12 14, या फिर इसको दूसरी लैंग्वेज में बोल सकते हैं even number from 1 to 15। 1 to 15 even number का आपको क्या बताना है? Average बताना है। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि 1 टू 15 में इवन नंबर कितने होंगे। तो मैंने आपको जैसे 1 टू 51 बताया था, तो 1 टू 51 में आप 50 पे गए थे क्योंकि 51 का तो हाफ हो नहीं सकता था। तो सेम केस है, 1 टू 15 है तो 1 टू 15, 15 से पहले क्या आता है? 14। 14 का आपने हाफ किया तो कितना मिल गया? 7। तो इसका मतलब ये हो गया कि इसके अंदर आपके 7 क्या है? इवन नंबर है।
क्योंकि अगर कोई भी काउंटिंग होती है तो उसमें इवन नंबर और ऑड नंबर होते हैं। क्योंकि ये 51 तक काउंटिंग जा रही है 15 तक जा रही है तो इसके अंदर सेवन इवन नंबर होंगे और एट ऑड नंबर होंगे, क्योंकि वन से स्टार्ट हो रहा है और 15 तक जा रहा है। तो इवन नंबर कितने हो रहे हैं? सेवन हो रहे हैं। अगर आप चाहें तो काउंट करके देख सकते हैं, one two three four five six seven, seven even number होंगे। और क्या होंगे? एट इसमें टोटल फिफ्टीन नंबर है तो एट क्या होंगे? ऑड नंबर होंगे। तो सेवन इवन नंबर हो गए। मैंने आपको ये दोनों लैंग्वेज बता रही हूँ कि पेपर में ये इस तरह से भी आ सकता है और इस तरह से भी आ सकता है, बट अगर आपको ट्रिक आती होगी तो सिंपल है। मैंने आपको पहले ही बोल दिया है, average मीन्स बीच की संख्या, बीच का नंबर average होता है। और उससे हम अगर कभी पेपर में पूछते हैं, कभी तो पूछते हैं औसत बताइए, कभी पूछते हैं इनका योग बताइए, सम बताइए। तो अगर सम बता रहे हैं तो भी आप टेंशन फ्री रखिए, और यदि आपसे average पूछ रहे हैं तो भी आप टेंशन फ्री रहिए। कैसे रहिए टेंशन फ्री? क्योंकि average पूछा है तो आप बीच के नंबर पे जाओ, आपका आंसर आ गया। और यदि आपसे बोलते हैं कि सम बताइए, तो बीच के नंबर में जितने नंबर है उनसे मल्टीप्लाई कर दो। जैसे बीच का नंबर कितना एट है और ये कितने टोटल सेवन, सेवन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इनका सम आ जाएगा। Eight multiply seven fifty six, आप प्लस करके देख लीजिए फिफ्टी सिक्स आएगा। तो अब हमने देखा कि वन टू फिफ्टीन में इवन नंबर कितने सेवन है, सेवन है। तो अब आपको क्या बोला उन्होंने कि बीच का बताइए, तो आपने क्या लिखा, सेवन में से तीन नंबर आपके इस तरफ आएंगे, तीन नंबर इस तरफ आएंगे, बीच में एक आएगा, टोटल सेवन। अगर आप ये ट्रिक सीख गए तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। थोड़ा सा आप ध्यान से समझिए, टोटल सेवन नंबर है तो थ्री इस तरफ आ गए, थ्री इस तरफ आ गए, तो बीच में कौन सा आ गया वन, ये फोर्थ नंबर का आएगा। तो यहाँ पे कौन सा हो गया टू फोर सिक्स छूट गए आपके, और यहाँ पे आंसर कितना हो गया एट आ गया। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो गया एट। <coughs> और यदि आप उस ट्रिक से करते तो उससे कैसे हो जाता कि seven plus one upon two, तो सेवन प्लस आपका वन अपॉन टू किया तो कितना आ गया फोर्थ नंबर आया, फोर्थ नंबर पे क्या बैठा हुआ एट बैठा हुआ, तो एट आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से आप किसी से भी चाहें आप कर सकते हैं, बट मैं चाहूंगी कि आप इसको दिमाग में रखें, ये बहुत इजी पड़ेगी अगर एक बार आपने प्रैक्टिस कर ली। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए, इन्होंने बोला find out a average of one to seventeen. अब देखिए average मतलब आपने क्या किया, फोर नंबर इधर छोड़े और फोर नंबर आपने इधर ड्रॉप कर दिए, बीच में कौन सा नंबर है नाइन, average क्या हो गया नाइन। इसका आंसर एक सेकंड में आता है, एक सेकंड आप क्वेश्चन पढ़ेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। बस आपको समझ में आना चाहिए कि average मीन्स बीच की संख्या। एक चीज मैं आपका कंफ्यूजन दूर करूंगी, क्योंकि ये क्वेश्चंस मेरे बच्चों ने, स्टूडेंट ने पूछा था मेरे से कि मैडम अभी तो यहाँ पे ऑड नंबर है और आपका आंसर ऑड आ गया, लेकिन क्या है इसमें क्वेश्चंस क्या होता है, जब नाइन होंगे तो, तो आपको इजीली ये नंबर मिल गया, लेकिन समथिंग आपके पास एट है, वन Three five seven nine eleven thirteen fifteen, ये कितने नंबर हो गए? One two three four five six seven eight. जब एट नंबर होंगे तो इसका average इवन क्यों आता है? इसका आंसर इवन आएगा, क्या आएगा आंसर इसका? एट आएगा, क्योंकि average मीन्स होता है बीच का नंबर। अब आपको चार नंबर इधर छोड़ने, चार नंबर उधर छोड़ने, तो अब इसके अब चार चार नंबर आपने दोनों तरफ छोड़ दिए, फोर फोर नंबर, तो बीच में तो कोई ऑड नंबर है ही नहीं, तो इसलिए इसका आंसर ऑड वाले में क्या आ जाएगा? इवन आ जाएगा। इस केस में इवन आता है। लेकिन यदि ये नंबर कितने हैं, नाइन है, तो आपके फोर इधर छूट जाएँगे, फोर इधर, और बीच का जो होगा तो फिर वो ऑड का आंसर ऑड ही रहता है। लेकिन यदि ऐसा केस हो जाता है कि एट है, सिक्स है, तो सिक्स वाले केस में भी थ्री इधर छूटेंगे, थ्री इधर छूटेंगे, तो बीच का फिर आंसर, तो ऑड के केस में आंसर इवन आता है और इवन के केस, केस में आंसर ऑड आता है। अगर जब भी नंबर कितने होंगे आपके इवन डिजिट में होंगे, अगर इवन में होते हैं तो ये होगा, अगर ऑड में होंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, इसका आंसर सीधे सीधे आपका नाइन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है what will be the, what will be average of one two, one two three four, और ये काउंटिंग है, तो काउंटिंग का पहले भी अपन ने ये सवाल किया था फिफ्टी वन वाला, तो सेम केस वही है कि आप इससे पहले इवन नंबर है फिफ्टी टू, फिफ्टी टू को आपने टू से डिवाइड दिया, आपको कितना मिला ट्वेंटी सिक्स, तो इसका मतलब क्या हो गया ट्वेंटी सिक्स नंबर इधर है, ट्वेंटी सिक्स नंबर इधर है, बीच में कौन सा हो गया ट्वेंटी सेवन नंबर हो गया, तो आपका average कितना हो गया ट्वेंटी सेवन। और या फिर आपको मैंने फॉर्मूला बताया था कि last number plus one upon two, तो लास्ट नंबर कितना है फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री में प्लस वन करिए अपॉन टू करिए, तो फिफ्टी थ्री और वन प्लस करें फिफ्टी फोर अपॉन टू किया तो ट्वेंटी सेवन आंसर आ गया। आप जिससे भी चाहें इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है find out the average of four seven ten, four seven ten thirteen twenty eight thirty one. अब इसमें हमने देखा क्या हो रहा है, average इस, आ, गैप is बिल्कुल सेम दिख रहा है, इक्वल दिख रहा है इसका गैप। तो जब ऐसी बात होती है तो आपने देखा four seven ten thirteen, thirteen के बाद क्या आएगा सिक्सटीन, थ्री थ्री का गैप है, सिक्सटीन नाइनटीन ट्वेंटी टू, थ्री का गैप देखते जाइए, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी एट और फिर क्या आ गया आपका थर्टी वन। ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रही हूँ। आपको कितने नंबर मिल गए यहाँ पे देखो कितने हुए, थ्री थ्री सिक्स और थ्री नाइन और ये टेन, टेन नंबर हो गए।
ठीक है, अब टेन नंबर हुए, एक तो ये बात हो गई। अब दूसरा आप क्या कर सकते थे, आपने डिफरेंस देखा, इनका डिफरेंस कितना है, थ्री का डिफरेंस है, आपको ये मालूम पड़ गया टेन नंबर है, टेन नंबर है, और मैंने आपसे इसमें पूछा कि average बताइए क्या होगा, तो आपको क्या तरीका मालूम है, टेन है तो फाइव आपने इधर के छोड़ दिए और फाइव आपने इधर के छोड़ दिए। अब बीच का नंबर चाहिए, तो इसके बाद जब आपने काउंटिंग लिखी तो seventeen eighteen nine, seventeen eighteen दो बीच में नंबर आए, सेवनटीन और एटीन। तो अब इसमें क्या हुआ, अब average मीन्स हमेशा माइंड में रखो बीच का नंबर, तो फिर सेवनटीन और एटीन, अब बीच में क्या आएगा, अगर एक नंबर होता तो सेवनटीन आंसर हो जाता, बट सेवनटीन एटीन है तो फिर अगेन इसके बीच पे गए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव। मैं फिर से जो बोल रही हूँ आप उसको ध्यान से सुनना, ये मेरा लिखने का कोई मतलब नहीं था, केवल मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है। इसकी जगह ट्रिक ये होती है कि आपने देखा इनके बीच में थ्री थ्री का गैप है, सब में देखिए आपको थ्री का गैप दिख रहा है। जब भी थ्री का गैप है, टू का गैप हो, थ्री का गैप हो, आपको कुछ नहीं है। आपने लास्ट नंबर देखा ऑड नंबर है, ऑड नंबर को आपने इवन में चेंज किया, इवन नंबर क्या हो गया थर्टी हो गया। थर्टी को आपने किससे डिवाइड दिया थ्री से, क्योंकि थ्री थ्री का गैप है, फोर और सेवन के बीच में थ्री का गैप है, थ्री से डिवाइड दिया तो आपका कितना आ गया टेन, यानी कि हमें इतना मालूम पड़ गया कि यहाँ पे टेन नंबर है, टेन नंबर है तो फाइव नंबर आपके इधर छूटेंगे और फाइव नंबर आपके उधर छूटेंगे। तो फाइव नंबर जब आपके छूटे तो यहाँ पे क्या हो गया वन, आ, सिक्सटीन हो गया था, सिक्सटीन के बाद सेवनटीन। अब इनके बीच में भी दो नंबर है और हमें चाहिए बीच का नंबर, तो सेवनटीन और एटीन के बीच का नंबर कितना होता है सेवनटीन पॉइंट फाइव नंबर हो जाता है इसका, ठीक है। और यदि हम इसको इससे करते हैं फर्स्ट और लास्ट नंबर से, तो fifty four twenty fifty three plus one कितना हो गया फिफ्टी फोर, वो ट्वेंटी सेवन। हाँ चलिए अब नेक्स्ट पे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आया हमारा फाइंड आउट, ये हमने क्वेश्चन कर लिया, find out the average of four seven thirty one तक, find the find the average of all odd number and average of all the even number from one to forty five. अब इन्होंने बोला है कि आपको ऑड नंबर का भी निकालना है average और इवन नंबर का भी निकालना है, दोनों का इन्होंने बोला हुआ है आपसे, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, वन टू फोर्टी फाइव है, आपको मैंने इसी तरह का सेम क्वेश्चन ऊपर बताया था वन टू फिफ्टीन, तो आप क्या करेंगे वन टू फोर्टी फाइव है तो फोर्टी फोर लेंगे इवन नंबर, और फोर्टी फोर को आपने टू से डिवाइड किया तो आपको कितना मिल गया ट्वेंटी टू। तो आपको क्या समझ में आया कि वन टू फोर्टी फाइव के बीच में ट्वेंटी इवन नंबर है और ट्वेंटी थ्री ऑड नंबर है। ट्वेंटी थ्री ऑड नंबर क्यों है, क्योंकि फोर्टी फाइव जो है वो ऑड नंबर है, तो ट्वेंटी फोर्टी फोर तक तो इक्वल हो गए, ट्वेंटी टू इवन नंबर हो गए, ट्वेंटी टू ऑड नंबर हो गए, लेकिन जब आप फोर्टी फाइव पे गए तो फोर्टी फाइव आपका क्या है ऑड है, तो ऑड की संख्या क्या हो जाएगी ज्यादा हो जाएगी और इवन की कम हो जाएगी। अब क्या है, अब आपको इतना तो मालूम पड़ गया कि ट्वेंटी टू हो गए आपके नंबर, तो ट्वेंटी टू का जब आप हाफ करेंगे तो 11 नंबर यहाँ छूटेंगे और 11 नंबर यहाँ छूटेंगे, तो बीच का नंबर कौन सा आएगा 11 के बाद? तो 11 को कैसे देखेंगे आप, ये चीज आपको समझ में आना चाहिए। अब मैंने आपसे बोल तो दिया 11, तो क्योंकि इवन नंबर के बीच में टू टू का डिफरेंस होता है, तो इसका मतलब 22 और फिर आपके 22 आया और फिर 22 के बाद 24 आता है, 24 के बाद 26 आता है। तो 22 के बाद जो 24 आया ये आपका 12 नंबर है और ये आपका 11 नंबर है। क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिए, 22 नंबर पे 11 नंबर पे 22 बैठा हुआ है और 12 नंबर पे 24 बैठा हुआ है। तो हमें उन्होंने बोला average बताइए, तो average मैंने आपसे पहले ही बोला इन दोनों का average बीच में क्या आ जाएगा 23। तो इसका मतलब इसका आंसर कितना होगा 23। जो केस यहाँ पे average, और पहले भी मैंने एक ऑड और इवन का क्वेश्चन समझाया था, average मतलब बीच का ये समझाया था, इसमें क्या था हमें दिख रहा था, लेकिन जिस क्वेश्चन में अगर 8 नंबर होंगे और हमें बीच की नंबर नहीं दिखेगा तो आपको उसके बीच में जाना पड़ेगा। जैसे कि एक एग्जांपल और ले रही हूँ, 2 4 6 8, ये चार इवन नंबर हैं, मैंने आपसे पूछा है इसका average बताइए, तो 4 और 6 के यहाँ भी 2 नंबर यहाँ भी 2 नंबर, तो अब इनका average कैसे बताऊं, 4 और 6 के बीच का नंबर कितना होता है 5, तो 5 इसका क्या होगा average होगा। ये चीज मिस्टेक मत करना, यही क्वेश्चन मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि 1 से 45 के बीच में उन्होंने बोला है, तो 1 से 45 सबसे पहले आपको ये समझ में आ गया कि 22 मेरे पास इवन नंबर है और 23 ऑड नंबर है। तो 22 जो इवन नंबर है उसमें 11 नंबर इधर और 11 नंबर इधर, ठीक है। तो अब 11 नंबर 11 नंबर इधर हो गए, तो बीच में कौन आया, तो 11 नंबर पे कौन सा नंबर था, 22 नंबर था, क्योंकि 2 4 2 का मल्टीपल होंगे ना सारे 11। और यहाँ पे देखो एक चीज और मैं आपको समझा रही हूँ, इवन ऑड का जो आपको कंफ्यूजन है ना वो मैं आपको दूर करना चाहूंगी। थोड़ा सा मैं टाइम लूंगी आप लोगों का, लेकिन आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। कैसे आपने ये देखा कि 1 से 45 के बीच में 22 इवन नंबर है और 23 ऑड नंबर है, ओके, इतने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो 22 इवन नंबर है वो कैसे होंगे, क्योंकि वो मल्टीपल है, कैसे होंगे, टू ट्वेंटी टू नंबर है, 2 4 6 8 10 ऐसे होंगे, और कहां तक होंगे, 44 तक होंगे। तो जो 44 नंबर है वो कौन से नंबर पे होगा, प्लेस पे होगा, 22 प्लेस पे होगा, ठीक है, क्योंकि ये 2 का मल्टीपल है, तो 22 टू जा 44, तो ये चीज हो गई। अब क्या हुआ, 22 प्लेस पे है तो आपको 11 प्लेस यहां छोड़ने हैं और 11 प्लेस आपको यहाँ छोड़ने हैं। जब आपने 11 प्लेस 11 प्लेस छोड़ दिए, 11 प्लेस पे यहाँ कौन सा नंबर होगा, 22 नंबर होगा। और जो 12 प्लेस होगा, 12 प्लेस पे कौन बैठा होगा, 24 बैठा होगा। तो हमें 11 और 12 प्लेस प्लेस के बीच में जो है वो आपका आंसर होगा। वो मतलब क्या हो जाएगा, 22 24 के बीच में कौन बैठा होगा, 23, जो कि ऑड है। हमें इससे मतलब नहीं है आंसर में, average में कभी भी आपको इससे मतलब नहीं है आंसर से कि वो ऑड आ रहा है कि इवन आ रहा है। ये चीज आप याद में रखिए, आपको average मतलब average निकालना है। तो ये आपका आंसर आ गया। इसी तरह से अब उन्होंने बोला है कि इवन नंबर का बताइए, तो ये इवन नंबर का हो गया। अब ऑड नंबर पे चलते हैं। तो ऑड नंबर में आपके पास कितने थे, वन से स्टार्ट थे, वन थ्री फाइव, और ये चल रहे थे फोर्टी फाइव तक, ट्वेंटी थ्री नंबर थे, ट्वेंटी थ्री नंबर थे। तो इलेवन नंबर इन्होंने यहाँ छोड़े और इलेवन नंबर यहाँ छोड़े, और कौन सा आंसर कहलाएगा, जो ट्वेल्व प्लेस पे बैठा है, कौन से प्लेस पे बैठा है, ट्वेल्व प्लेस पे। तो इलेवन प्लेस पे कौन सा निकलेगा आपको यहाँ पे, जब आप चलेंगे तो इलेवन प्लेस तक, तो यहाँ पे इलेवन प्लेस तक चले तो आपका कौन सा हो गया, twenty one. Twenty one eleven place पे बैठा हुआ है, और ट्वेंटी थ्री आपका किस पे बैठा हुआ है, ट्वेल्व प्लेस पे, और थर्टीन प्लेस पे बैठा हुआ है आपका कौन सा, ट्वेंटी फाइव। तो हमारा आंसर कौन सा हो गया, ट्वेंटी थ्री हो गया आंसर। और या फिर आपको अगर इसमें प्रॉब्लम आ रही हो तो मैंने आपको बताया था कि जो भी आपके नंबर होते हैं, कितने प्लेस हैं आपके, ट्वेंटी टू प्लेस हैं, आप ट्वेंटी टू लिखिए और प्लस वन कर दीजिए तो आपका कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री, ये आपका आंसर आ जाएगा। इस तरह से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आया, फाइंड आउट नाइन्थ हो गया, नाइन्थ के बाद हम टेंथ पे आए। What will be the average of first nine multiple of five. आपको नाइन मल्टीपल्स ऑफ फाइव के वो करना, average निकालना है। अब किस तरह से करेंगे आप, इसमें क्या कहा है क्वेश्चन में कि नाइन मल्टीपल ऑफ फाइव के आपको नाइन मल्टीपल चाहिए, फाइव के, फाइव के नाइन मल्टीपल क्या होंगे, फाइव हो गया, टेन हो गया, फिफ्टीन हो गया, ट्वेंटी हो गया, twenty five. Nine multiple of five का मतलब ये है कि फाइव का टेबल नाइन टाइम्स तक लिख दीजिए। तो या तो आप ऐसे कर सकते हो कि नाइन टाइम्स तक लिखा है मतलब फोर्टी फाइव तक, या फिर आप क्या कर सकते हो फाइव को कॉमन ले लेते हैं तो अंदर रिमेनिंग क्या रह जाएगा, one two three four, this one, ये रह गया आपका, सिंपल से काउंटिंग रह गई नेचुरल। कभी भी इस तरह से क्वेश्चन आए कि मल्टीपल, आपसे ये बोला जाता है ये इसका मल्टीपल है, ये उसका मल्टीपल है, तो सिंपल सी बात है, आपका मतलब है कि उसमें से जो मल्टीपल है उस चीज को कॉमन ले लीजिए और ये सिंपल नेचुरल नंबर हो गया आपके, प्राकृतिक संख्या। तो आपने फाइव को बाहर लिखा और प्राकृतिक संख्या निकालने का हमारा क्या तरीका था कि बीच की संख्या इसमें से कौन सी होगी, नाइन है, तो आपके फोर प्लेस इधर छूटेंगे, फोर प्लेस इधर छूटेंगे, तो यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा, फाइव आएगा। तो फाइव इंटू फाइव कितना आंसर हो गया, ट्वेंटी फाइव। ये फाइव average है इधर का, तो ये average निकाल लिया और बाहर फाइव लिखा हुआ है, फाइव का फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, ट्वेंटी फाइव आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। There are thirty boys and sixty girls if the a average age of B is twelve year and average age of C is ten years, then find out the age of whole, average age of the whole classes. आपको होल क्लासेस की average एज निकालनी है। तो आपसे क्या बोला हुआ है कि थर्टी बॉयज हैं और सिक्सटी गर्ल्स हैं, ठीक है। तो थर्टी बॉयज और average एज, average एज कितनी दी हुई है? तो बॉयज की, बॉयज की दी हुई है ट्वेल्व ईयर। तो थर्टी मल्टीप्लाई ट्वेल्व, आपको ये भी मैंने बताया है कि जब भी हमें सम निकालना होता है तो जो average होता है और नंबर ऑफ स्टूडेंट होते हैं उनसे मल्टीप्लाई कर देते हैं। नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, बॉयज कितने हैं हमारे पास ट्वेल्व है, और, और बॉयज की जो ट्वेल्व ईयर एज है और नंबर ऑफ कितने हैं, थर्टी बॉयज है, तो thirty boys multiplied by twelve years. आगे हम गए, आगे उन्होंने बोला सिक्सटी गर्ल्स है और गर्ल्स की average एज कितनी है, टेन ईयर्स। तो सिक्सटी गर्ल्स की हमने क्या कर दिया, टेन ईयर्स से प्लस कर दिया। तो ये जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये टोटल आएगा। तो हमने टोटल किया तो हमारे पास कितना आ गया, इसका इससे मल्टीप्लाई कर लो तो ट्वेल्व, ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री से कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, और प्लस इनको किया तो कितना हो गया सिक्स हंड्रेड, प्लस किया तो ये बन गया हमारे पास नाइन सिक्सटी। ये हमारा टोटल आ गया। लेकिन उन्होंने कहा है find out the average age of the whole class. Whole class में कितने बच्चे थे, नाइन्टी बच्चे थे, तो इसको हम क्या कर देंगे, नाइन्टी से डिवाइड कर देंगे। तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गई और नाइन से इसको कैंसिल करेंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन्टी सिक्स तो नाइन के डेसिमल में आंसर आएगा, ninety six divided by nine, nine one ज़ा नाइन हो गए, सिक्स आ गया, सिक्स में जीरो लगाया तो नाइन सिक्स ज़ा कितना हो गया अपना, जीरो यहाँ आ जाएगी डेसिमल, और नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, अगेन सिक्स आ गया, फिर जीरो आएगा तो ये नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर जाएगा, तो टेन पॉइंट समथिंग इसकी वो आ जाएगी, average एज आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं in a cricket team the average age of eleventh player and coach is eighteen year. मतलब एक टीम में आपके पास ग्यारह प्लेयर हैं और एक कोच है, कोच की एज कितनी है, एटीन ईयर्स है। If the age of coach is not considered, उन्होंने बोला कि इन्होंने यहाँ पे पहले बोला है क्रिकेट टीम में average एज इलेवन प्लेयर, आपके पास इलेवन प्लेयर हैं और प्लस एक कोच है और इन सबका आपको average दिया गया है एटीन ईयर्स।
ठीक है। फिर बोल रहे हैं कि if the age of coach is not considered, यदि हम कोच की एज को कंसीडर नहीं करते हैं, then the A decreases, average, uh, decreases by the 1 year. तो average जो है हमारा डिक्रीज हो जाता है 1 ईयर से। Find out the age of coach, coach की एज बतानी है। इस क्वेश्चन को आप बहुत, अ, ध्यान से समझना, इसकी मैं बहुत शॉर्ट ट्रिक बता रही हूँ आपको, वेरी इजी ट्रिक, बट लेकिन अगर आपको समझ में नहीं आई तो फिर आपको लंबे कैलकुलेशन से करना पड़ेगा, लंबे कैलकुलेशन से भी हो जाएगा। In a cricket team average age of 11 player and coach is 18 year. मतलब यदि आपके पास 11 प्लेयर हैं और कोच है तो उनकी 18 ईयर्स है, ठीक है। average मीन्स हम क्या मान के चलते हैं कि सबकी उतनी उतनी है, ठीक है। तो हमें ये समझ में आया कि जो 18 है वो हर प्लेयर की है और प्लस कोच की है। आगे उन्होंने बोला कि यदि हम कोच को हटा देते हैं तो average जो एज थी वो 1 ईयर आपकी डिक्रीज हो जाती है। तो क्या हुआ, <clears throat> उन्होंने बोला कोच की एज बताइए, तो हमको इतना समझ में आ गया कि जब हम इसमें से कोच को निकालेंगे तो जो average है वो अपना average लेके जाएगा बाहर, तो 18 इयर्स तो वो लेके बाहर निकल गया, लेकिन उसने जाते ही 11 प्लेयर्स में एक एक की कमी कर दी, क्योंकि उसने average एक से डिक्रीज कर दिया। आप बात को ध्यान समझना, अगर कोई इंसान average में कमी कर रहा है तो इसका मतलब वो हर बंदे में कमी कर रहा है। तो उसने 11 लोगों में एक एक की कमी कर दी, तो वो अपने 18 इयर्स तो लेके गया, साथ साथ वो 11 लोगों की एक एक साल ले गया, तो 11 वन सा कितना हो जाएगा 11, तो ये भी लेके गया, तो यानी कि कोच की एज क्या हो गई 29 इयर्स। आप फिर से एक बार समझा रही हूँ, इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और ओनली 1 और 2 सेकंड में सॉल्व होते हैं, तो प्लीज इसमें टाइम वेस्ट मत करिएगा लंबा कैलकुलेशन करके। मैं अगेन रिपीट कर रही हूँ, क्या मैंने बोला कि जब कोच को हमने निकाल दिया, इसमें दो तरह के क्वेश्चन आते हैं कि कोच आ गया या कोच निकल गया। जब कोच आया तो उसने एज बढ़ा दी, average एज बढ़ा दी, तो बताइए कोच की एज क्या थी। कभी-कभी ये आता है कि वेट से संबंधित आता है कि 10-15 बच्चे, 10-15 स्टूडेंट है क्लास में और टीचर एंटर हो गया तो एज बढ़ गई, या फिर वेट बढ़ गया तो वेट कितना, कितना है टीचर का जो आया है टीचर, या फिर जो टीचर निकल के गया उसका वेट कितना था। तो इसका बहुत सिंपल फंडा है, वो आप दिमाग में रखिए कि जो कोच था वो जब जाएगा तो average जो हमने मानी है, तो average हम ये मान के चलते हैं सबका 18 average है तो 18 सबकी एज है। तो जब कोच गया तो वो 18 इयर्स तो लेके गया, लेकिन उसने क्या किया कि average में वन वन ईयर की कमी कर दी, तो सब में करी, तो यानी कि 11 प्लेयर थे तो 11 में कमी करी तो 11 की उम्र लेके गया, तो 18 अपनी लेके गया प्लस 11 और लेके गया, तो यानी कि उसकी एज कितनी हो गई 29 इयर्स हो गई।
तो ये इसका आंसर हो गया। अब इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस कुछ और है तो वो मैं सेकंड पार्ट पे लूंगी average के। ये फर्स्ट पार्ट था, इजी था। अब मैं जितनी भी लूंगी वो ट्रिक्स लूंगी, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। तो ये दोनों वीडियोज़ आप अच्छे से देखिएगा और इनको लाइक करिएगा, और यदि कहीं भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ लीजिएगा। Thank you so much.